हेलो दोस्तों तो चलिए इस लेक्चर में बात करते हैं हम लोग महत्मा गांदी के बारे में लग या जी भी नहीं देखते हैं लोग इनके कार भी देखेंगे सब कुछ इस लेक्चर में बात करेंगे तो इनके जनम की बात करें तो दो अक्टूबर 1889 में पोरबंदर काठी आवाड एजनसी अब गुजरात में है जो और इनकी मिठती हुई थी जो 30 जनवरी 1948 दिली में इनके कारियों की बात करें तो सुतंता अंदुलन में सबसे महत्मा गांदी के नाम से मसहूर मोहन दास करमचंद गांदी भारतिय सुतंता अंदुलन के एक पिरमुक राजनेतिग थे सत्यागे और अहिंसा की सिद्धानतों पर चल कर उन्होंने भारत की आजादी दिलाने में महत्मूर भूमिका निवाई उनके इन सिद्धानतों ने पूरी दुनिया में लोगों को नांगरिक अदिकारों और एवं सुतंता अंदुलन के लिए फेरिद किया उन्होंने भारत का राष्टपती राष्टपिता भी कहा जाता है सुवाश्चंद बॉस ने 1944 में रंगून रेडियो से गांदी जी के नाम जारी तसाडन में उन्हें राष्टपिता कहेकर संभोधित किया था मतमगान दी समुचर मानव जाती के लिए मिसाइल है उन्होंने हर परिष्टिती में एंसा और सत्त का पालन किया और लोगों से भी इसका पालन करने के लिए कहा उन्होंने अपना जीवन सदाचार में बुजारा वा सदेव परमपरागत भार्टिये पोसाग दोती वा सूच सेवनी साल पहनते थे सदेव साकाहारी भोजन खाने वाले इस महापुरुस ने आत्म सुध्धी के लिए कई बार लंबे उपवास भी रखे 1915 में भारत बापस आने से पहले गांधी ने एक्तिरवासी बकील के रूम में दच्छिन अफीका में भार्टिये समुदाय के लोगों के नागिरिक दिकारों के लिए संगहश किया भारत आकर उन्होंने समुच्चे देश का भिमर किया किसानों मजदूरों और श्रेमकों को भारी भूमी कर और भेदभाव के वरुद संगहश करने के लिए इलजुट किया सन 1921 में उन्होंने भार्टिये राष्टी कॉंग्रेस की वागडोर समाली और अपने कारियों से देश के राजनेतिक, सामाजिक और आर्थिक फरीदेस्ट को प्रभावित किया उन्होंने सन 1930 में नमक सत्रा गए और इसके बाद 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन से खासी फिसिद्धी प्राप्त की भारत के सुतंतता संगहर्ष के दोरान कई मोखों पर गांदी जी कई बरसों ने जेल में भी रहे अब गांदी जी के प्यारम भी गीवन की बात करते हैं लोग मोहंदास करमचंद गांदी का जनम भारत में गुजरात के एक तटिय सहर और वंदर में 2 अक्टूबर 1869 में हुआ उनके पिता का नाम था करम चंद गांदी जो बैटे स्राज के समय काठिया वाड की एक छोटी सी रियासत के दीवान थे मोहंदास की माता का नाम था पुतली भाई पर नामी बैस समुदाय से तालुक रखती थे इनकी माता अत्यतिक धार्मिक प्रिवर्ति की थी जिसका प्रिभावई वा मोहंदास पर पड़ा और इनी मूलने आंगे चल कर उनके जीवन में महत्पून भूमिका ने भाई वह नेमित रूप से दृत रखती थी और परिवार में किसी के वीमार पढ़ने पर उनकी उसकी नेमित रूप से दृत सेवा सुद्धा में दिन रात एक कर देती है इस पेकार मोहंदास ने सोभाविक रूप से अहिंसा साकाहार आद्म सुद्धी के लिए दृत और विमिने धर्मों और पंधों को मानने वाले वीच परिश्वर सहिस्टूं तक हो अपनाया बत करते हैं लोग सन 1883 में साड़े तेरह साल की उम्मे में उनका विभायस 14 साल की कस्तूरवा से करा दिया गया जब मोहंदास 15 वरसके थे तब इनकी पहली संतान ने जनम लिया लेकिन वा केवल कुछ दिनों ही जीवित रही उनके पिता करम चंद गांदी भी इसी साल 1885 में चल वसे बाद में मोहंदास और कस्तूरवा की 4 संतान है जनम हरीलाल गांदी 1888 मढेलाल गांदी 1895 राम्दास गांदी 1897 देव्दास गांदी 1900 ये हुए उनकी संत्याने चार उनकी शिख्छा की बात करें मेडल सिक्षा की तो स्कूल की सिक्षा हुई पूरबंदर में हो और हाई स्कूल की सिक्षा राज़कोट में हुई सेक्षेर की इस तर पर मुहंदास एक औसक चाहत है सन 1887 में उन्होंने मैट्रिक की परिच्छा अहमदावास से उतीन की इसके बाद मोहनदास ने भाव नगर के सामलदास कॉलेज में दाखला लिया पर खराब स्वास्त और गह बेयोग के कारण वह आपसन ही रहे और कॉलेज छोड़कर पूरवंदर वापस चले आए अब इनकी विदेशी सिक्षा को देखते हैं हम लोग मोहनदास अपने परिवार में सबसे जाना पड़े लिखे थे इसलिए उनके परिवार बाले ऐसा मानते थे कि वह अपने पिता और चाचा का उत्तरादीकार बन सकते हैं उनके एक परिवारिक मित्व माओजी देव ने ऐसी सलाइदी की एक बार मोहनदास लंदन से देरिष्टर बन जाएं तो उनके को आसानी से दीवान की पदवी मिल सकती है उनकी माता पुतलिवाई और परिवार के अनसा दस्तों ने उनके देश चाने की विचार कबरोद किया पर मोहनदास के अस्वासन की पर राजी हो गए बस 1888 में मोहनदास यूनिवर्शिटी कॉले लंदन में कानून की पड़ाई करने और वेरिष्टर बनने के लिए इंगलेंड चले गए अपने माता को दिये गए बचन की अनसार ही उन्होंने लंदन में अपना बक्त बुजारा वह उन्हें साकारी खाने से सम्मध बहुत कटनाई हुई शुरूवाती दिनों में कई बार भूंके ही रहना पड़ा धीरे देरे अन्होंने साकारी वोजन वाले रेस्टूरेंट के बारे में पता लगाया इसके बाद उन्होंने vegetarian society की स्थापना गी तो यह vegetarian society की सदस्था भी गेंड कर ली इस society की कुछ सदस थी, वो सोफिकल society की सदस भी थे उन्होंने मुहन्दास को गीता पढ़ने का सुझाओ दिया आगे बात करते हैं, जून 1891 में गांदी भारत लोटी वहाँ जाकर उन्हें अपनी मा के मौत के बारे में पता चला उन्होंने बॉंबे में बकालत की सुरुआत की पर उन्हें कोई खास सफलता नहीं मिली इसके बाद वो राज़ कोट चले गए, जहां उन्होंने जरूरत मंदों के लिए मुकदमों की अर्जियां लिखना का कार सुरूं कर दिया परंतु कुछ समय बाद हुना है यह काम भी छुड़ना पड़ा आखिरकार 1893 में एक भार्तिय फार्म ने नेटल में एक वर्स के करार पर वकालत का कार सुरिकार किया अब गांदी जी की दच्छिन अफिरका की यत्रा देखिते हैं 1893 से 1914 गांदी जी 24 साल की उम्मे में दच्छिन अफिरका पहुंचे वह पिट्टोरिया इस्थितकुछ भारतिय ब्यापारियों के नियाएक सलायकार के तोपर वहां गए थे उन्होंने अपने जीवन के 21 साल द मेतत कोसल का विकास हुए दच्छिड फीका में उनके गंभी नसल पेदभाव का सामना करना पड़ा एक बार ट्रेन में पिथम सेड़ी की कोच की वेल्ट टिकेट होने के बाद तीसरी सेड़ी के डिब्बे में जाने से इंकार करने के कारण उन्हें ट्रेन से वहार फेक द गई आगे देखते हैं लोग दच्छिड फीका में भारतियों पर हो रहे अन्याय को देखते हुए उनके मन में वेटिस समराज के अंतरगत भारतियों के सम्मान तथा स्वयम अपनी पहचान से संबंदित पिस उठने लगे अफीर का में गांदी जी ने भारतियों को अपने राजनेती को सामाजी का-धिकार के लिए संगर्ष करने के लिए फ्रत किया उन्होंने भारतियों की नांग्रिक्ता समंदी मुद्दे को भी दच्छिड फीकी सरकार के सामने उठा सर उनी सीज torch में जुलू योध भार्तियों को भर्ती करने के लिए बैटे सद्कारियों को सक्की रोव पसे फिरित किया गांदी जी के अंसार अपनी दाव्यां को खानूनी जामापह्ठाने के लिए भार्तियों को बैटेश योध में प्रयासों को शहयोग देना चाहिए अंगली बात करते हैं भालती स्रितंतता संग्राप का संग्रस 1916 से 1945 तर बर्ष 1914 में गांधी दच्छ अफीका से भारत बापस लोटी इस समय तर गांधी एक राष्ट्रवादी नेता और श्रयोजक के रूम में पितिष्ठित हो चुके थे वह और गांधी कांग्रेस नेता गोपाल किसन गोखले के कहने पर भारत आये थे और शुरुमाती दोर में गांधी के विचार बहुत हद तक गोखले के विचारों से त्रवहावित थे फयारम में गांधी जिन देश के विमिन भागों का दौरा किया और राजनेतिक, आर्थिक, सामाजिक मुद्नों को समझने की कोशिस की अब देखते हैं चमपारण और खेडा सत्ते आ गए विहार के चमपारण और गुजरात के खेडा में वे अंदुलन ने गांधी को भारत में पहली राजनेतिक सफलता दलाई चमपारण में वेटिस जमीदार, किसानों को खाद फसलों की बजय नील की खेती करने के लिए मजबूर करते थे और सस्ते मूल पर फसल खरीतते थे, जिससे किसानों की स्थिती वत्तर होती जा रही थी इस कारण बे अत्तितिक गरीवी से घिर गए थे गरीवी से घर गए थे एक बिनासकारी है काल के बाद अंग्रेजी सरकार ने दमनकारी कल लगा दिये जिसका वोग दिन पिती दिन बढ़ता ही है फुल मिलाकर इस्तिती बहुत ही निरास से जनक हो गई गांदी जी ने जमीदारों के खिलाब बिरोद पिदर्शन और हरतालों करने दित किया जिसके बाद गरीब किसानों की मांग को माना गया सन 1918 में गुजरात इस सित खेडा बाड़ और सूखे की चपेट में आ गया था जिसके कालए किसान गरीबों की इस्तिती बत्तर होई थी और लोग करज माफी की मांग करने लगी खेडा में गांधी जी किस मार्ग दर्सक में सदर पटल ने अंग्रेजों के साथ इस समस्या पर विचार विवस के लिए किसानों का नितत किया इसके बाद अंग्रेजों ने राजस संग्रहण की से मुक्ति दे कर सभी केदियों को रहा कर दिया इस पेकाज चमपारन और खेडा के बाद गांधी जी ख्याती देश बन गए देश भर में फ्याती वह स्थनतता अंदोलन में एक मात्पून नेता बन कर ओब रहे अब खिलापत की बात कर लेते हैं खिलापत अंदोलन कांग्रिट के अंदर और मुस्लमों को बीच अपनी लोकपीता बढ़ाने का मौका गांधी जी के को खिलापत अंदोलन के जरिये मिला खिलापत एक विस्वयाफी अंदोलन था जिसके द्वारा खलीपा के गिरते बेव प्रभुत का विरोध सारी दुनिया के मुसल्वानों द्वारा किया जा रहा था पित्थम पिस सेउद में पराजित होने के बाद ओटोमन समराज भी खंडित कर दिया गया था जिसके कारण मुसल्वानों को अपने धर्म और धार्मिक इस्थलों को स्षा को लेकर चिंता बननी हुई थी भारत में खिलापत का नितत आल इंडिया मुसलिम कॉन्फरेंट्स द्वारा किया जा रहा था धिले धिले कांधी इसके मुख प्रवक्ता बन गए भारतिय मुसल्वानों के साथ एक जुप्ता ब्रेक्त करने के लिए उन्होंने अंगरेजियों द्वारा दियेगे सम्मान और मेडल वाफस कर दिये इसके बाद गांधी जी ने ना सर्फ कांग्रेश बलकी देश के एक मात ऐसा नेता बन गए जिसका फिरभाव पेविन समधारों के लोगों पर पड़ा अब इसके बाद असाहयो गांधोलन की बात कर दें गांधी जी का मनना था कि भारत में अंग्रेशी हुकूमत भारतियों के सहयोग से ही संभव हो पाई है अगर हम सब मिलकर अंग्रेशों के खिलाब हर बात पर असहयोग करें तो आजादी संभव है गांदी जी की बड़ती लोकपीता ने उन्हें कांग्रेश का सबसे बड़ा नेता बना दिया और अब हुआ है इस स्तिती में थे कि अंग्रेजों की ग्रोध आसहयोग, अहिंसा और सांतिपूर्ण पिति का जैसे अस्तों का प्योग कर सकें इसी भी जलिया वाला नरसंगार ने देश को फारी आगात पहुंचाया जिससे जन्ता में क्रोध हिंसा की ज्वाला बढ़क उठी गांदी जी ने सुदेशी नीती का आन किया जिसमें विदेशी बस्तूओं विसे इसकर अंग्रेजी बस्तूओं का बहस्कार करना था उनका कहना था कि सभी भारती अंग्रेजियों द्वारा बनाए गए बस्तों की अपेक्चा हमारे अपने लोगों द्वारा हास से बनाए गई खादी पहने उन्होंने पुर्सों और महलाओं को किती दिन सूद काटने के लिए कहा इसके इलाबा महत्मा गांदी ने बेटेन की सिक्षिक संस्थाओं और अधालतों का बहस्कार सरकारी नौकियों को छोड़ने तथा अंग्रेजी सरकार से मिले तमगों और सम्मानों को वापस लोटाने की इल्म का नुरूद किया असायोग अंदोलन को अफ़ार सफलता मिली जिससे समाज के सभी बर्गों में जोस भागीदारी बढ़ गई लेकिन फरवरी 1922 में इसका अंत चोरा चोरी चोरा काटने के साथ हुआ इस हिंसा गटना के बाद गांदी जी ने असायोग अंदोलन को वापस ले लिया उन्हें गिरपतार कर राज दुरो का मुकद्दमा चलाया गया जिससे उन्हें छे साल की सजा हुई खराब स्वास्त के चलते उन्हें फरवरी 1924 में रहा कर दिया गया अब गांदी जी का सुराज और नमक सत्या गया दिख लेते हैं सहयोग गांदोलन के दौरान गिरपतारी के बाद गांदी जी फरवरी 1924 में रहा हुए सन 1928 तक साथ की राजनीती से दूर ही रहे इस दौरान और सुराज पाइटी और कांग्रेस के बीच मनमोटाओं को कम क करने लगे में लगे रहे इसके अत्रेक्ट आस्पस्विता सराव आज्यानता और वरीबी के लड़ते रहे इसी बीच अंग्रेजी सरकार ने सर जौन साइवन की नेतत्य में भारत के लिए एक नया सम्मिधान एक सुदार आयोग बनाया पर उसका एक भी सदस भारतिय नही इसका वहिसकार किया इसके बश्चाद दिसंबर 1928 के कलकत्ता दीवेशन में गांधी जी ने अंग्रेजी हुकूमत को भारतिय समराज को सक्ता पिदान करने के लिए का ऐसा ना करने पर देश की आजादी के लिए असहिव गांदुलन का सामना करने के लिए तियार रहने के अंग्रेजों द्वारा जवाब नहीं मिलने पर 31 दिसंबर 1929 को लाहूर में भारत का अजन्डा फेराए गया कांग्रेज ने 26 जनवरी 1930 का दिन भारतिय सुतंत्य दिबस्किरों में मनाए इसके पश्चात गांदी जीन तरकाद वान नमक पर कर लगाए गए जाने के विरोद में नमक सत्रग चलाया जिसके दिन तरकत 12 मार्श से 6 अपरेल तक अहमदावाद से दांडी गुजरात तक लगवक 388 किलोमीटर की यत्रा इस यत्रा का उद्देश स्वयम लग नमक उत्वन करना था इस स्यात्रा में हजारों संख्या में भारतियों ने भाग लिया और अंग्रेजी सरकार को बिचलित करने में सफल रहे इस दोरान सरकार ने लगवक 60,000 से अधिक लोगों को गिरफतार के लिया जेल भिद्दिया इसके बाद लॉर्ड इरविन के पिति निति वाली सरकार ने गांदी जी के साथ विचार विमस करने करने ड़लिया जिसके फलसुरूप गांदी इरविन संधी पर मार्स 1931 में हस्ताक चरू हुई गांदी इरविन संधी के तहट वेटिस सरकार ने सभी राजनेति केदियों को रहा करने के लिए सहमती दी इस समझोते के पाईडामस और उप गांदी कांग्रेस के एक मात पिति निधी के रूम में लंदन में आईजित गोल में सम्मेलन में भाग लिया परन्तु यह सम्मेलन कांग्रेस और दूसरे राष्टवादियों के लिए घोल निरासा जनक रहा इसके बाद गांदी जी फिर से ग्रफतार कर लिए गए और सरकार ने राष्टवादी अंदुलन को कोचलने की कोसिस की 1934 की बात करें तो 1934 में गांदी ने कांग्रेस की सदस्ता से इस्थीपा दे दिया उन्होंने राजनेति गतीविदियों के स्तान पर अब रचनात्मक काईक्रों के माद्धियम से सबसे निचले इस्तर से राष्ट के निर्मार पर अपना ध्यान लगाया उन्होंने ग्यामीर भारत को सिक्षित करने, छुगा छूत के खिलाब अंदोलन जारी रखने, कताई, मुनाई और अनकुटीर और दोगों को बढ़ावा देने और लोगों की आवक सक्ताओं के अनकूल सिक्षा पेडाली बनाने का काम सुरूं किया इनका हरियन अंदोलन देख लिते हैं मतुमा गांदी का, दलिन नेता वी आरम मेड़कर की स्कॉसिस के परड़ाम सरूप, अंग्रेज सरकार ने अच्छूतों के लिए नए समिनान के अंतरगत पित्थक निर्वाचन मंजूर कर दिया येरवदा जेल में बंद गांदी जी ने इसकी दिरोध में सेप्टमबर 1932 में च्छे दिन का उफवास किया वो सरकार को एक समान विवस्ता पूना पैट अपनाने पर मजूर किया अच्छूतों के जीवन को सदाने के लिए गांदी जी द्वारा चलाये गए अवियान की यह सुरूनात थी आठ माई 1933 को गांदी जी ने आत्म सुद्धी के लिए कीस निन का उफवास्त किया हरीजन अंदोलन को आंगे बढ़ाने के लिए के लिए एक बरसी अवियान्स की शुरूनात की अंबेड का जैसे दलिट नेता इस अंदोलन में पिसंद नहीं थे गांदी जी द्वारा दलिट के लिए हरीजन सब्द का पुपयोग की निन्दा की गई दुतिये विसेउदी की बात करें हो भारत छोड़ो अंदोलन दुतिये विसेउदी के आरम में गांदी जी अंग्रेजों को अहिंसात्मक नेतिक सहयोग देने की पक्षर थे परंदु कांग्रेश के बहुत से नेता इस बात से नापुस थे कि जन्ता के तितिनी दियों के परामर्स के लिए बिना ही सरकार ने देश को एउद में जोंक दिया था गांदी ने गोशना की कि एक तर भारत को आजादी देने से इंकार किया जा रहा था मैं दूसरी तब लोग, न्त्रिक, सक्तियों की जीत के लिए भारत को एउद में सामल किया जा रहा था जैसे जैसे एउद बरता गया गांदी जी और कॉंग्रेस ने भारत चोड़ो आंदुलन की मार्ग को तीब कर दिया भारत छोड़ो अंदुलन का संगर्स सरभादिक सक्तिसाली अंदुलन बन गया जिसके व्यापक हिंसा और गरपतारी हुई इस संगर्स में हजारों की संख्या में सुतंता सेना नहीं या तो मारे गए या घाय लोगे या और हजारों गरपतार भी कर लिए गए गांदी जी ने यह इसप्ष्ट कर दिया था कि वह बेटिस से और प्रियासों को समर्थन तक तक नहीं देंगे जब तक भारत को ततकाल आजादी नाद दी दी जाए। उन्होंने यह भी कह दिया था कि व्यक्तिकत हिंसा के वागजूतिया या अंदूलन बंद नहीं होगा। उनका मनना था कि देश में व्याप्त स्तरकारी अराजकता असली अराजकता से भी खतनाक है। गांधी जी ने सभी कांग्रेसियों और भारतियों को एहिंसा के साथ करो या मरो, दूओ और डाए कसात अनुसासन बनाए रखने को कहा। जैसा की सब को अनुवान था कि अंग्रेजी सरकार ने गांदी जी और कॉंग्रेस कारकारडी समिती के सभी सदस्तों को मुंबई में 9 अगस्त 1922 को गिरफतार कर लिया गांदी जी फूरे के आगा खा महल को ले गए जहां उन्हें दो साल तक बंदी बना कर रख गया इसी दोरान उनकी पत्नी कस्तूर्वा गांदी का देहांत हो गया 22 फरवरी 1944 को हो गया था उनकी कस्तूर्वा गांदी का जनम पत्नी का कुछ समय बाद गांदी जी मलेरिया से फीडित हो गए अंग्रेज उन्हें इस हालत में जेल में नहीं छोड़ सकते थे इसलिए जरूरी उपचार के लिए 6 मई 1944 को उन्हें रहा कर दिया आंसिक सफल्दा के बाप जूद भारत छोड़ो अंदोलन भारत को संक्टित कर दिया और दुतियव इसे उद्दि के अंत तक बेटिस सरका ने इस पर संकित दे दिये कि जल्दी सकता भारतियों के हाथ में सौब दी जाए गांदी जी ने भारत छोड़ो अंदोलन समाप्त कर दिया और सरकार ने लगबग एक लाज राजनेतिक्स के दियों पूरिहा कर दिया अब देश की विवाजम की बात कर लें भारत की जैसा क बहुलत देश पाकिस्तान की मांग तीब हो गई चालीस के दसक में इन ताक्तों ने एक अलग राष्ट पाकिस्तान की मांग को वास्त विक्ता में बदल लिया गांदी जी देश का वटवारा नहीं चाहते थे क्योंकि उनके धार में केक्ता के सिद्धान से विल्कूल करें तो 30 जन्वरी 1948 को राष्ट पिता महादमा गांदी जी की दिल्ली के विल्ला हाउस में साम पंच बस कर स्तरा मिनिट पर हत्या कर दिये गांदी जी एक प्रात्ना इस सभाव को संबोदित करने जा रहे थे तब ही उनके हत्यारे नाथुराम गोडसे ने उनके सीने में तीन गोलियां दागी ऐसा माना जाता कि हे राम उनके मुक्ष से निकले अंतिम सब्द थे नाथुराम गोडसे और उनके सहयोईयों पर मुकदमा चलाएगा उनीस सो उननेंचास में उन्हें मौत की सजा सुनाईगी तो दोस्तों यह थी महतमा गांदी की कहानी जो हम लोग जोह हम जोогले आगास की कहे रीघक है झानके साथ।